Hello friends, welcome to my channel gardening is my life. Friends, आज हम देखेंगे जो Kalanchoe plant हम नर्सरी से लेके आए थे और उसको repotting किया था, वो आप कैसे हैं, कैसे ब्लूम कर रहा है हम देख रहे हैं। आपके सामने है जो ऑरेंज कलर का, ये तो मैं बाद में लेके आई थी, ये वाइट कलर है, ये अभी अभी स्टार्ट हो गया। और जो पहले लेके आई थी वो ऑरेंज कलर का, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसके लिए मैं सॉइल कैसे तैयार किया था उस वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था। आ, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के उसका लिंक दे दूँगी, आप देख सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत फ्लावर है। फ्रेंड्स, आपके पास अगर अभी तक नहीं है तो आप ले आ सकते हैं। ये देख रही है फ्रेंड, ये देसी वैरायटी का है, ये रेड कलर का है, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। सारे फ्लावर्स जो एक साथ खिल रहा है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है। ये आप गार्डन में, आपको गार्डन में ऐड करें तो बहुत ही खूबसूरत लगेगा आपका गार्डन। फ्रेंड्स, ये जो Kalanchoe है ये एक सकुलेंट है, ये ब्रायोफाइलम फैमिली से है। ये आप कटिंग से आप इजीली इसको दूसरा प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये जो प्लांट देख रहे हैं आप, ये दोनों मैं कटिंग से तैयार किया हूँ। अगर आप चाहे थोड़ी सी केयर कर ले इसको तो आप साल भर ये प्लांट को आप रख सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड, ज़्यादा केयर की इसको ज़रूरत नहीं है, फिर भी आ, विंटर के बाद समर में थोड़ी सी केयर करना पड़ता है, जहाँ पर ज़्यादा गर्मी होता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये, बहुत सारा कलर में इसका फ्लावर होता है। मेरे पास तो ये रेड और ऑरेंज, ये वाइट है, इससे भी और भी होता है, येलो होता है, मैजेंटा कलर भी होता है। देख सकते हैं वाइट सारा एक साथ जब खुल जाएगा तो ये भी बहुत सुंदर लगेगा। ये देखिए फ्रेंड, मैंने दो कटिंग लगाया था, एक वाइट का और एक ऑरेंज का। चार पाँच दिन ही हुआ है कटिंग लगाया है मैंने, अभी तो ऐसा है। मैं बाद में आप लोगों को दिखा दूंगी इसका अपडेट किसी वीडियो में। देख सकते हैं फ्रेंड, इसका पानी ज़्यादा नहीं चाहिए क्योंकि ये एक सकुलेंट है।
ज़्यादा पानी का ज़रूरत नहीं होता है। आ, लाइट जहाँ पर अच्छा है वहाँ पर आप रख सकते हैं। मैंने तो मेरा बेलकोनी में इसको रखा है। यहाँ पर आ, अच्छा वेंटिलेशन भी है और लाइट भी अच्छा से आता है। आप ऐसे फुल सनलाइट में भी रख सकते हैं विंटर पर, बट समर में इसको आप धूप में रखेंगे, ज़्यादा धूप में, तो इसका पत्ता जल सकता है। इसीलिए समर में इसको थोड़ा सा केयर करना पड़ता है और शेडी एरिया में रखेंगे जहाँ पर अच्छा वेंटिलेशन एंड ज़्यादा अच्छा लाइट, ब्राइट लाइट है आए, वहाँ पर आप रख सकते हैं। देखिए फ्रेंड, बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। तो फ्रेंड्स, मेरा आज का वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर भी कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो पर।